हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना class 10 First Flight का थर्ड पोएम पढ़ने जा रहे हैं दोस्त। हम लोग अभी अपना पूरा सीरीज रेडी कर रहे हैं class 10 को फोकस करते हुए, जिनका बोर्ड एग्जाम 2023 में होने वाला है। सारे बच्चे क्या करेंगे दोस्त, इसको ध्यान से पढ़ेंगे, जितना हो सके प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि इस बार आपका एग्ज़ाम में जो इस बार आप देखे होंगे, अगर आप लोग को ध्यान में होगा तो इस बार 40 मार्क्स का क्वेश्चन हमारे लिटरेचर से आ रहा है, जिसमें आपका पोएम से 4 या 8 लाइन दिया जाएगा और उस पर बेस्ड 5 क्वेश्चंस होंगे। और इसको बहुत ध्यान से बनाइएगा, बहुत इजी क्वेश्चंस होंगे। पांचों क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना, 5 नंबर गेन करना बहुत इजी होगा दोस्त। 5 नंबर मतलब टोटल 1% मार्क्स हो जाएगा आपका टोटल 500 का दोस्त। अगर थोड़ा-थोड़ा भी ध्यान देंगे तो हम लोग अपने स्कोर को बहुत आगे तक ले जा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान ये देना है दोस्त कि हर पोएम को ढंग से पढ़ेंगे, 4-5 लाइन ध्यान देंगे, आपने पोएम का जो पोएट होंगे उनका नाम याद रखेंगे और जो कुछ वर्ड्स हैं उनका मतलब भी ध्यान रखेंगे, जैसे सिनोनिम्स एंटोनिम्स आ रहा है, फिल इन द ब्लैंक्स कह के आ रहा है, आप बना पाएंगे दोस्त। ठीक है, इस पे थोड़ा ध्यान रखेंगे। आज हम लोग पढ़ते हैं Tiger in a Zoo. पिछले हम लोग वीडियो में पढ़े थे Fire and Ice दोस्त, इसमें हम लोग पढ़ेंगे Tiger in a Zoo. देखिए क्या बोलता है, this poem contrast a tiger in a zoo with the tiger in its natural habitat. अब यहां पर बोलता है जो पोएम है, पोएम साहब कौन है, लाइजल नॉरिस है। अब क्या बोलते हैं ये कि यहां पर एक शेर, एक बाघ की अवस्था को बताई जा रही है जो एक जू में है, जू मतलब चिड़ियाघर में है, और दूसरा जो उसके नेचुरल हैबिटेट, नेचुरल हैबिटेट क्या होता है उसका, जंगल। वो जंगल में एक शेर होगा या बाघ होगा और जो एक पिंजड़े में होगा, तो दोनों की स्थिति कैसी होगी। The poem moves from the zoo to the jungle. ये जो पोएम है जू टू जंगल मूव करता है, मतलब मूव करता है, चलता है क्या? नहीं दोस्त, इसका जो एक्सप्रेशन है, पहले हम लोग जो चिड़ियाघर के बारे में बताएंगे, फिर उसके बाद जंगल में जो बाघ रहता है उसके बारे में बताएंगे। मतलब जू टू जंगल ऐसे करेंगे, पहले जू के बारे में, जहां के इसके मनोभाव के बारे में बताएंगे, फिर जंगल के बारे में बताएंगे, and back again to zoo, और फिर वापस जू में जो, अ, बाघ होगा उसके बारे में हम लोग एक्सप्रेस करेंगे। Read the poem silently once. आपको क्या करना है, इस पोएम को एक बार मन में पढ़ना है बिना आवाज किए हुए, अपने मन में जैसे हम लोग पढ़ते हैं, तैयारी करते हैं। And say which stanza speak about the tiger in the zoo. और इसमें देखेंगे कि कौन सा जो स्टैंजा है, स्टैंजा मतलब उस पोएम का हिस्सा जिसको हम लोग पद्यांश भी बोलते हैं, ठीक है।
जो कि जू के बारे में बता रहा है। जू बोले तो चिड़ियाघर के बारे में एक्सप्रेस कर रहा है। And which ones speak about the tiger in the jungle, और कौन सा जो इस पोएम का जो हिस्सा है वो कहां के बारे में बता रहा है दोस्त? जंगल के बारे में। तो स्टेंजा वाइज हम लोग समझने की कोशिश भी करेंगे, ठीक है। ध्यान से देखेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे और अपना बोर्ड एग्जाम का तैयारी करेंगे दोस्त। He stalks in the vivid stripes the few steps of his cage on pad of velvet quiet in his quiet rage. अब यहां पर कुछ मतलब है दोस्त हम लोग जो समझना है। स्टॉक्स का मतलब आप मतलब समझ जाइएगा तो यूज करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। स्टॉक्स का मतलब क्या हो जाता है? अकड़ कर चलना। बहुत जैसे हम लोग बोलते हैं ना, कैसे चल रहा भाई, लग रहा है कि एकदम दादा है यहाँ का, समथिंग लाइक this. अब शेर बाघ है भैया तो उसका तो कुछ तो अकड़ होगा ना भाई, राजा है बाकी अंत में सबसे ताकतवर जानवर है जंगल का, तो कुछ तो उसके अंदर में ग्रेविटी होगी दोस्त। विविड स्ट्राइप्स, विविड का मतलब क्या हो जाता है? जो क्लियर, स्पष्ट, एकदम क्लियर। स्ट्राइप्स मतलब धारीदार। अब देखे होंगे बाघ के शरीर पे धारीदार पट्टियां होती हैं, जैसे हम लोग प्लेन टी शर्ट पहने हैं लेकिन किसी का पट्टीदार होगा, उसको बोलते हैं स्ट्राइप्स। केज मतलब पिंजड़ा, जैसे जंगल चिड़ियाघर में शेर बाघ को कैसे रखा जाता है? पिंजड़े में रखा जाता है। पैड्स मतलब उसके पैर का जो पंजा होगा वो। वेलवेट क्वाइट मतलब वेलवेट मतलब गद्देदार, हम लोग जानते हैं मखमली सब गद्देदार होता है, वेलवेट हम लोग टच बोलते हैं उसको। रेग मतलब होता है क्रोध, गुस्सा। अब देखिएगा हम लोग को इस स्टेंजा का अर्थ कैसे निकल जाएगा दोस्त। He stalks in the vivid stripes the few steps of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. मतलब ही किसके लिए यूज किया गया है? बाघ के लिए। बाघ के लिए pronoun ही बड़ा है ना, दमदार है, तो वो क्या करता है, अपने शरीर के धारियों के साथ उस पिंजड़े में बहुत ही गर्वान्वित तरीके से कदम चलमी करता है, मतलब चलता है। On pad of velvet quiet मतलब उसके मखमली पैरों से, उसके पंजे जो होते हैं मखमली हैं। इन his quite रेग मतलब क्रोध में, मतलब वो जो बाघ है क्रोध में अपने मखमली गद्देदार पंजों के सहारे से पिंजड़े में वो चहलकदमी करता है अकड़ कर। देखिए पहले तो हम अर्थ आपको ऐसे ही बता रहे हैं, फिर उसको एक रिदम में उसका अर्थ आप निकाल सकते हैं उसका, ठीक है। He should be lurking in shadow, sliding through long grass near the water hole where plump deer pass. अब इसका अर्थ देख लीजिए।
लर्किंग का मतलब क्या हो जाता है दोस्त? लर्किंग का मतलब होता है घात लगाना। कोई छुप के देखे हैं, छुप के वार करता है, कौन वार करता है? अक्सर शेर, बाघ, चीता ये सब जो हैं छुपे रहते हैं घास के बीच में और अचानक से जानवरों के ऊपर अटैक कर देते हैं, क्योंकि उनको अपना भोजन चाहिए, ऐसा करते हैं। उसके बाद क्या होता है, स्लाइडिंग मतलब होता है फिसलना, वाटर होल मतलब पानी वाला स्रोत, जैसे नदी, झील ऐसा हो सकता है। प्लम्प मतलब क्या होता है, हम लोग क्या बोलते हैं, फल को बहुत प्लम्पी है, माने गद्दे गुद्देदार है, मतलब मांसल, यहां पर हिस्ट पुष्ट के लिए यूज किया गया है। अब क्या बोलेंगे, he should be lurking in shadow sliding through long grass near the water hole where plump deer pass. मतलब वह क्या कर, क्या करना चाहिए उसको, वो जहां पर पानी के स्रोत हैं, क्योंकि आप जानते हैं जंगल में जितने भी जानवर होते हैं वो पानी पीने के लिए तो आएंगे, खाएंगे कहीं भी, पानी पीने के लिए तो पानी के स्रोत के पास ही उनको आना पड़ेगा। तो वो आते हैं कौन, मांसल हट्टे कट्टे जो हिरन हैं, पानी पीने के लिए आ रहे होते हैं, कहां पर, जहां पर पानी का स्रोत है। और वहीं पर ये बाघ साहब जो हैं क्या होते हैं, बड़े-बड़े घासों के बीच में छिपे होते हैं और खिसकते खिसकते वहां तक जा रहे हैं, कहां, जहां पर हिरन है उसको अटैक करके दबोचने के लिए, ठीक है, छुप छुप के जाते हैं। He should be snarling around houses at the jungle edge. देखिए पहला स्टेंजा क्या था, जू का था, ठीक है। दूसरा स्टेंजा क्या था, कहां का था, जंगल का। अब तीसरा स्टेंजा देखिए, he should be snarling around houses at the jungle's edge baring his white fangs his claws terrorising the village. यहां पर सबका अर्थ एक बार देख लेते हैं दोस्त। स्नार्लिंग का मतलब क्या हो जाता है दोस्त, गुर्राना। स्नार्ल मतलब जो नाक से आवाज नहीं करता, इस सबसे गुर्राना उसको बोल सकते हैं। जंगल एज मतलब जंगल का किनारा, और फैंस एंड क्लॉज मतलब जो दांत का जो हम लोग का मांसल वाला हिस्सा होता है उसको हम लोग फैंग्स बोलते हैं। क्लॉज मतलब पंजा हो गया, टेरराइजिंग मतलब आतंकित करना हो गया, जैसे टेरर, टेररिस्ट, उस तरह से टेरराइजिंग, किसी को डराना, इसको अच्छा वर्ड होगा डराने के लिए। अब यहां पर देखिए, जैसे जंगल जब ज्यादा कटने लगता है दोस्त, तो शेर लोग का घर, जंगली जानवरों का घर क्या होता है, धीरे धीरे छोटा होने लगेगा। जब छोटा होने लगेगा तो कहाँ आएगा वो, शहरों की तरफ भागेगा, ठीक है। और करने वाले कौन है, सब हम लोग हैं। हम लोग क्या करते हैं, अपना जमीन बड़ा करने के लिए, खेत बड़ा करने के लिए, खेती का जमीन बनाने के लिए हम लोग जंगलों को काटना शुरू कर देंगे। अब जंगल काटेंगे तो क्या होगा भैया, उसका घर तो छोटा होगा ना, फिर वो कहाँ जाएगा, हम ही लोग की तरफ भाग के आएगा। अब यहां पर क्या बोलता है, he should be snarling around houses at the jungle's edge bearing his white fangs his claws terrorising the village. मतलब उसको क्या करना चाहिए, गांव के तरफ, जंगल का जो किनारा होगा क्या होगा, गांव से सटा होगा, तो गांव की तरफ वो गांव वासियों को आतंकित करने के लिए, डराने के लिए अपने सब ये जो दांत जो है उसके कैनी जो दांत हैं उसको दिखाते हुए पंजों के सहारे गुर्राते हुए गांव की तरफ बढ़ना चाहिए उसको। गांव में घरों की तरफ बढ़ना चाहिए ना भाई। अब आपको डराना है, आपको डराने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको आपको जो भी हमको हथकंडा करना करे हम आपको डराएंगे, ऐसा करना पड़ेगा। But he is locked in a concrete cell, लेकिन अभी क्या है भैया कि वो अपने पिंजड़े में बंद है। जो कोठरी होती है, पिंजड़ा के कंक्रीट मतलब क्या, सीमेंट बालू गिट्टी छड़ से बना हुआ घर को कंक्रीट सेल बोलेंगे। His strength behind the bars, और उसकी ताकत कहां हो गई है, सलाखों के पीछे, जो बार्स लगे होते हैं पिंजड़े में उसके अंदर दबी हुई है। कितना भी ताकत हो, लेकिन जब आपको पिंजड़े के अंदर बंद कर दिया जाएगा तो आपकी सारी ताकत खत्म हो जाएगी। Stalking the length of his cage, ignoring visitors, मतलब आप क्या करेंगे, कितनी भी आपके अंदर में ताकत हो, आपके पास चलने के लिए जगह कितना बचेगा, इस छोर से लेकर उस छोर तक आप सिर्फ चल सकते हैं। क्यों? आपके पास इतना ही स्पेस है चलने के लिए। पिंजड़े में कितना स्पेस होता है दोस्त, पांच कदम सात कदम चलने के लिए, दस कदम चलने, उससे ज्यादा का पिंजड़ा नहीं होता है। तो आपका चलने का जो लेंथ होगा बस इतना ही का ही होगा। इग्नोरिंग विजिटर्स, चिड़ियाघर में देखने के लिए कौन आते हैं आपको, सारे विजिटर आते हैं देखने के लिए, आप उनको ध्यान नहीं दे रहे होते हैं और बस वहां पर अपना गुस्से में चल रहे होते हैं। क्या कर लीजिएगा, आप पिंजड़े के अंदर बंद हैं, आपकी सारी ताकत छीन हो चुकी है। He hears the last voice at night, और वो अंत में रात को किसका आवाज सुनता है, अंतिम आवाज सुनता है, द पेट्रोलिंग कार्स, मतलब किसका, जो कार पेट्रोलिंग कर रही होती है, मतलब जो एक बार देखते नहीं है पेट्रोलिंग, जो पुलिस पेट्रोलिंग करती है रात को, मतलब निरीक्षण करती है वहां पर, निरीक्षण दौरे पे जो चलती है। And stares with brilliant eyes, stare मतलब होता है ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। एट द ब्रिलियंट स्टार्स, और बाघ भैया क्या करते हैं कि एकदम आकाश में जो तारे को घूर घूर के देख रहे होते हैं। क्यों? यहां पर दो बातें स्पष्ट हो जाती हैं बाबू। सबसे पहला बात यह होता है कि जब किसी बहुत ही शक्तिशाली जब अपने नेचुरल पोजीशन में होता है तो बहुत खतरनाक होता है, लेकिन जैसे ही जब उसको आप एक पिंजड़े में उसकी शक्तियां छीन लेते हैं तो वो बेचारा हो जाता है। किसी के साथ भी ये हो सकता है, आपके हमारे किसी के साथ भी हो सकता है। ऐसे आप बहुत ताकतवर हो सकते हैं, लेकिन जब आपको एक कमरे में बंद कर दिया जाए, सिचुएशन में, कंडीशन में डाल दिया जाए, तो आप बहुत ही लाचार, कमजोर और बेबस हो जाते हैं, आप कुछ कर नहीं पाते हैं दोस्त। यही हालत यहाँ पर उस बाघ भैया की भी है। जब वो जंगल में होते हैं तो शेर मतलब बहुत ताकतवर होते हैं, पहलवान होते हैं, बब्बर शेर बन जाते हैं, लेकिन जैसे ही पिंजड़े में आते हैं उनकी स्थिति बहुत गंभीर हो जाती है। यही इस पोएम में बताने की कोशिश की गई है, A Tiger in the Zoo. एक जो बाघ जब जू में आ जाता है, चिड़ियाघर में आ जाता है, उसकी स्थिति कैसी हो जाती है। तो यहां पर कुछ क्वेश्चंस है दोस्त, हम लोग उसको भी देख लेते हैं। क्वेश्चन बोलता है find out the words that describe the movement and actions of the tigers in the cage. मतलब यहां पर आपको क्या बताना है, कुछ वर्ड्स को चुनने हैं इस कविता में जो कि मूवमेंट और एक्शन Tiger का बताना है केज में एंड इन द वाइल्ड। जब वो पिंजड़े में होगा तो मूवमेंट के लिए कौन सा वर्ड यूज किया गया है, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब वो पिंजड़े में होगा तो मूवमेंट के लिए कौन सा वर्ड है, एक्शन के लिए कौन सा वर्ड है। और वही जब वो जंगल में होगा तो उसके लिए मूवमेंट के लिए कौन सा वर्ड होगा और एक्शन के लिए कौन सा वर्ड होगा। आप एक बार पोएम में जाएंगे, देखेंगे कि मूवमेंट के लिए कौन कौन सा वर्ड है, एक्शन के लिए कौन कौन सा वर्ड है। पिंजड़े में हम लोग क्या पढ़े थे इसमें कि क्वेश्चंस कैसे हैं भैया, कि हर स्टेंजा वाइज। मैंने पहला स्टेंजा कहाँ का था याद होगा आपको, क्या बोले थे हम, पहला स्टेंजा, पहला स्टेंजा था आपका वो पिंजड़े का, दूसरा क्या था जंगल का, फिर तीसरा क्या था जंगल का, चौथा क्या था पिंजड़े का, और चौथा क्या था पिंजड़े का। लास्ट का दो पिंजड़ा, दो जंगल, फिर पिंजड़ा, ऐसे। ठीक है दोस्त, तो इसमें आपको देखना है कि क्या अर्थ निकलता है। तो जो अर्थ आ रहा है आपका movement and actions of the tiger, किस कहां पे, केज में, पिंजड़े में कैसा निकलता है। तो आप देखिए पिंजड़े में कैसा चलता है, स्टॉक्स, अकड़ कर चलना। देखिए आपके सामने आंसर होगा सारा। दूसरा क्या होगा, फ्यू स्टेप्स, कुछ कदम जो चल रहा होता है, ये क्या है उसका मूवमेंट है ना भैया। एक्शन क्या होगा, पिंजड़े में स्टीयर करता है, घूर घूर के देखता है, किसको, तारों को। अगला क्या हो सकता है, इग्नोरिंग, ध्यान नहीं देना, किसको, विजिटर लोगों को, जो लोग आते हैं उनको ध्यान वो नहीं देता है। इस तरह कम से कम दो दो वर्ड आप लिख लेंगे, दो एक्शन के लिए, दो उसका मूवमेंट के लिए पिंजड़े में। फिर वैसे ही जंगल में भी कर लेंगे। जंगल में क्या होगा, वो सरक सरक के चलता है, स्लाइड करता है घासों के बीच में, उसका एक्शन हो सकता है। लर्किंग हो सकता है, घात लगा सकता है वो। अगला हो सकता है कि आ, क्या बोलते हैं वहां पे, एक वर्ड आपका ये भी हो सकता है स्नार्लिंग, गुर्राना, ठीक है। जब आ, वो आ जाता है विलेज के पास तो वहां गुर्राता है लोगों को डराने के लिए। अगला हो सकता है आ, उसका क्या बोलते हैं उसको, आ, बेरिंग हो सकता है, एक वर्ड ये भी आपका हो सकता है। तो आप इस तरह से कुछ वर्ड्स को चुन के, ज्यादा नहीं, दो दो वर्ड भी आप लिख देंगे तो आपके लिए मोर देन एनफ हो जाएगा, ठीक है। अगला जो होता है find the words that describe the two places, दो जगहों को बताता है। पिंजड़े में कौन सा जगह और जंगल में कौन सा जगह, दोनों जगह को बताना है। दो दो भी बता दीजिएगा, दो मोर देन एनफ है, मुश्किल से एक नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। तो कितना बताएंगे, दो बता दीजिए, that is more than enough, ठीक है। अगर आ गया तो दो नंबर का आएगा, नहीं तो एक नंबर का क्वेश्चन आएगा। तो जो पिंजड़े के लिए उसका स्थान क्या बताने के लिए कोशिश किया गया है, पिंजड़े में वेलवेट पैड, अगर आपको याद होगा तो कंक्रीट सेल, जो कंक्रीट सेल था वही जगह है ना उसका। और दूसरा बिहाइंड the bar, मतलब सलाखों के पीछे। दो जगह बताने को कोशिश किया गया, दो जगह क्या हो सकता है, concrete cell, behind the bar, दो जगह हो गया। दूसरा क्या हो सकता है, जंगल में क्या हो सकता है, पानी वाला जगह जहां पर वो घात लगाता है, वो एक हो सकता है। दूसरा जहां पर आ, क्या बोलते हैं, ये विलेज के किनारे वाला हिस्सा जहां पर वो टेरराइज करता है, एट the jungle says, ये आप दो जगह बता सकते हैं दोस्त, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन आप हैंडल कर सकते हैं। अगला क्या बोलता है, notice the use of a word repeated in line such as this. यहां पर कुछ दिया गया है, आ, मतलब आपको ध्यान देना है क्या, जिसको बार बार यूज हुआ है इस पोयम में, जिसको बार बार यूज हुआ है, आपको ध्यान देना है इसको कि कहां कहां पर ध्यान, मतलब दो बार यूज कर दिया गया है। आ, इसका रिपीटेशन आप क्या लगता है आपको, जैसे पहला में लिखा है on pads of velvet quiet in his quiet rake, quiet का शब्द का दो बार यूज किया गया है, ठीक है। And stares with brilliant eyes at the brilliant stars, यहां पर ब्रिलियंट दो का दो शब्द यूज किया, बार यूज किया गया है, बार बार यूज हुआ ना दो वर्ड का, वहां पर क्वाइट का दो बार यूज किया गया, यहां पर ब्रिलियंट का दो बार यूज किया गया। आपको क्या लगता है, ये एक तरह का म्यूजिकल राइम है, सुनने में अच्छा लग रहा है, इस कारण से यूज किया गया है ताकि इसको पोएटिक सेंटेंस बनाया जा सके, ये आपको ध्यान में देना है। यहाँ पर जो पोएट है इसको बहुत स्ट्रेस देने की कोशिश किया गया उस सिचुएशन को जहां पर ये वाक्यांश यूज किया गया है, बहुत स्ट्रेस देना चाहता है पोएट, इसलिए इसको बार बार यूज किया गया है। फिर बोलते हैं कि आ, एक read the poem below also about a tiger in a zoo then discuss. पीछे नीचे एक पोएम लिया हुआ है दोस्त, आ, आपके किताब में है, उसको पढ़ के समझेंगे, ठीक है। इस तरह से हमको लगता है कि आपको पोएम समझ में आया होगा। कोशिश कीजिएगा एक दो बार खुद से पढ़ने का, पोएट का नाम जरूर याद रखिएगा, सारे अर्थ को और वर्ड मीनिंग को जरूर ध्यान रखिएगा दोस्त, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए पोएम के साथ। ध्यान से पढ़िए, मन लगा के पढ़िए, एक अच्छा स्कोर गेन कीजिए।